नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं कि आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। लेकिन अगर कोई बात है जो आपको परेशान कर रही है तो आप आज से ही टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि आज का जो totka मैं आपको बताने जा रही हूं वो आपके जीवन की सभी परेशानियों को दूर कर देगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अब आप अपनी हर समस्या से छुटकारा पा सकते हैं सिर्फ एक उपाय के माध्यम से, जो कि मैं आज आपको बताऊंगी। यदि कोई व्यक्ति है जिसे आप अपना दिल दे बैठे हैं या कोई आपका अपना जो रूठ गया हो, तो इस विधि द्वारा आप उसे अपने जीवन में ला सकते हैं, प्रेम रस घोल सकते हैं। किसी महिला की तरफ यदि आप आकर्षित हैं मगर इनकार के डर से आप अपने दिल की बात उन्हें कह नहीं पा रहे हैं, दिल में ही दबाए बैठे हैं, तो बता दूं कि आज की ये आकर्षित विधि उस महिला के दिल में आपके लिए प्यार भर देगी, उसके मन में आपके लिए आकर्षण और प्रेम जगा देगी। आप महसूस करेंगे कि वो आपसे बात करने के लिए बहाने ढूंढने लगी हैं, आपसे रोज-रोज मिलने को कहने लगेंगी। दोस्तों, ये विधि इतनी प्रचंड है कि आप इस विधि से जिसे भी चाहे उसे अपने वश में कर पाएंगे। दोस्तों, जिस व्यक्ति को आप वश में करना चाहते हैं, यदि आप उसका ध्यान करके इस उपाय को सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ करेंगे तो वो व्यक्ति निश्चित ही आपके वश में हो जाएगा, आपकी हर बात मानने लगेगा। और यदि वह किसी और के चक्कर में पड़ गया है तो भी उसके चुंगल से मुक्त होकर आपके पास आ जाएगा। तो दोस्तों, तैयार हो जाइए उस प्रचंड आकर्षित विधि को जानने के लिए जिससे आप किसी भी स्त्री को, महिला को या किसी लड़की को अपने कंट्रोल में कर सकते हैं, उसे आकर्षित कर सकते हैं। इस विधि के लिए आपको चाहिए गुड़ की एक डली। इस तरह की गुड़ की एक डली आप ले सकते हैं, मौली या कलावा जो आमतौर पर घरों पर मिल जाता है, और थोड़ी सी हल्दी आपको चाहिए। इस तरह से आप हल्दी ले सकते हैं या थोड़ा सा चंदन। दोस्तों, गुड़ में गणेश जी का वास माना गया है और यदि किसी कार्य में गणेश जी हमारा साथ दे रहे हैं तो गारंटी है वह कार्य सफल होगा ही होगा। आइए आपको बताती हूँ आपको कैसे करनी है इस विधि की शुरुआत। इस विधि को आपको वीरवार की शाम को करना है। इसके लिए आपको किसी शांत स्थान पर बैठना है। इसके बाद ये मोली या कलावा गुड़ पर आपको बांधना है। फिर आपको एक सिद्ध मंत्र का जाप करना है। ये जाप आपको कुल 108 बार करना है। थोड़ा सा जटिल मंत्र है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। ये चमत्कारी मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीम क्लीम कली कुंड स्वामिनी अमृत वक्र अमुक चुंभाय मोह स्वाहा।
अमुक की जगह आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। 108 बार का जाप करने के बाद आपको सूर्यास्त के बाद इस गुड़ की डली को किसी चीटी नगर में रख आना है। ऐसा करके ना केवल आप अपने मनचाहा प्यार पाएंगे, बल्कि आप अपने कर्मों के और पुण्य कर्म जोड़ लेंगे। तो दोस्तों, यदि आप मनचाहा प्यार पाना चाहते हैं तो इस totke को जरूर आजमाइए, आपका काम जरूर होगा। दोस्तों, मेरी यहाँ पर आपसे एक रिक्वेस्ट और भी है। इस विधि को सफल बनाने के लिए आप सबसे पहले ध्यान से पूरा वीडियो देखिए और विधि को अच्छे से समझने के बाद ही इस विधि को अपनाएं, क्योंकि गलत तरीके से किया गया पूजा पाठ या कोई भी आकर्षित totka गलत ही परिणाम देगा। सही और सटीक totka सटीक परिणाम देगा। इस विधि को करने में आपको अगर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो आप स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आप बिना किसी संकोच के हमें अपनी परेशानी बता सकते हैं। आपके द्वारा दी गई हर जानकारी को 100% सुरक्षित रखा जाएगा और वो सिर्फ हमारे तक ही रखी जाएगी। साथ ही यहाँ दोस्तों, मैं आपको एक जानकारी और देना चाहती हूँ। आप लेटेस्ट जो आकर्षित करने की विधियाँ अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल वास्तु शास्त्र totke को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसको लाइक कर सकते हैं, जहां पर आपको नई-नई वीडियोस मिलेगी, नई-नई जानकारी मिलेगी, जिससे कि आप अपने प्यार को और भी जल्दी पा सकेंगे। फिलहाल आप सभी से इजाज़त लेना चाहूँगी। दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।